Gillz Mentor e-learning platform में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने न्यू वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। हम डेली वैकेंसीज के बारे में बात कर रहे हैं। आप देख सकते हो हमारे चैनल पर हम आपको डेली एक दिन में एक से दो वैकेंसीज के बारे में हम बात जरूर करते हैं। Regular Punjab sports university Patiala university बनी है। I think हम बात करें तो कैप्टन के, जब कैप्टन की सरकार थी तब हमने देखी थी ऐसी यूनिवर्सिटी सामने आई थी, तो उनमें कुछ वैकेंसीज आउट हुई हैं। एक तो लाइब्रेरियन की पोस्ट है, डन। उसके अलावा हम बात कर लें ASSISTANT PROFESSOR की पोस्ट है, डन। उसके अलावा सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है, तो और डेपुटेशन की, है ना। इन पोस्ट्स के लिए उन्होंने इश्तेहार दिया है, तो आपको ध्यान में रखना होगा कि एक तो इन, इस यूनिवर्सिटी के लिए आपको एक लाइब्रेरियन चाहिए इन, इनको, और ASSISTANT PROFESSOR किस किस स्ट्रीम में, योगा में, साइकोलॉजी में, फिजिकल एजुकेशन में, फिजियोलॉजी में, पंजाबी में, हिस्ट्री में और इंग्लिश में, डन। तो आपको एक ASSISTANT PROFESSOR चाहिए इस अलग अलग स्ट्रीम्स में और लाइब्रेरियन चाहिए, डन। और इनके लिए उन्होंने स्पेशल बताया है कि आपको कैसे अप्लाई करना है। आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करानी है, डन। किस डेट से लेकर किस डेट तक, 16 मार्च से लेकर 15 अप्रैल तक आपको ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराकर आप अपनी एप्लीकेशन भर सकते हो। और ये भी बता दूं कि आखिरी मिति दस्तावेज सबमिट करन दी, ओके माफ़ करना मैं पंजाबी में आ गया हूँ, आखिरी मिति दस्तावेज सबमिट सबमिट करन दी वो होगी 11 अप्रैल, 11 अप्रैल ही होगी। ये बात आपको ध्यान में रखना है कि इसका क्या मतलब हो जाता है कि आपको 5 अप्रैल तक क्या कर लेना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा लेनी है। इन इनमें से जब किसी में भी आप अप्लाई करना चाहते हो। उसके अलावा आपको फिजिकल डॉक्यूमेंट्स तो देने पड़ेंगे ना, हार्ड कॉपीज देनी पड़ेंगी। उसके लिए आपको पटियाला में जो यूनिवर्सिटी है वहाँ जाकर आपको सबमिट करने पैने करने होंगे। तो उसके लिए आपको लास्ट डेट दी गई है फाइव अप्रैल से बाद में ग्यारह अप्रैल तक आप फिजिकल डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट कर सकते हो इस यूनिवर्सिटी में जाकर। डन, ओके। तो और जानकारी के लिए, इस वैकेंसीज की और जानकारी के लिए उन्होंने वेबसाइट भी दी है W W W dot M B S M B S P S U dot A C dot in पर जाकर आप और जानकारी ले सकते हो। डन। सो जाने से पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लेना। So thank you, thank you very much, take care.